जय गौ माता की। स्वागत है आप सभी का मेरे भक्ति भावना यूट्यूब चैनल पर। 28 अक्टूबर बड़ा गुरुवार, गुरु पुष्य योग, अहोई अष्टमी व्रत। इस दिन गौ माता को एक चीज जरूर खिलानी चाहिए, इससे पुत्र धन की मनोकामना पूरी होती है। अहोई अष्टमी का व्रत बड़ा व्रत होता है। इस दिन संतान प्राप्ति के लिए अहोई माता की पूजा की जाती है। अहोई माता माता दुर्गा का ही रूप है। यह व्रत बहुत ही बड़ा व्रत है। जिस दिन की दीपावली होती है उससे 8 दिन पहले ahoi ashtami ka vrat रखा जाता है। इस दिन अहोई माता की पूजा की जाती है। तारों को देख करके, अर्घ दे करके और यह व्रत खोला जाता है। व्रत करने वाली स्त्री को इस दिन उपवास रखना चाहिए। सायकाल दीवार पर अहोई माता की मूर्ति बनावें या बाजार से कैलेंडर ला करके पूजन करना चाहिए। सूर्यास्त के बाद तारे निकलने पर अहोई माता की पूजा आरंभ करने से पूर्व वहाँ उस स्थान को शुद्ध कर लें। वहाँ पर एक चौक पूरें, एक चौकी पर अहोई माता की स्थापना करें। साथ ही एक लोटा जल का भर करके रखें और माता की पूजा करें। पूजा करने के और कथा सुनने के बाद चंद्रमा को अर्घ देकर भोजन करें। दीपावली से 8 दिन पहले यह व्रत आता है और इसका विशेष महत्व भी होता है। इस दिन कथा सुनते समय एक चीज अहोई माता के सामने जरूर रखनी चाहिए। अहोई माता के सामने भोग का सभी सामान रखें, पूजा का सामान रखें और साथ में ही आपको पेठा बाजार से ला करके अहोई माता के सामने जरूर रखना चाहिए। कथा सुनने के बाद में जब आप अहोई माता की पूजा कर लें तो फिर आपको गौ माता को ये चीज खिलानी चाहिए। अहोई माता के व्रत में गौ माता की पूजा का सबसे ज्यादा महत्व है। आप कथा भी सुनेंगे तो उसमें गौ माता की पूजा का महत्व बताया गया है। इस दिन गौ माता की पूजा करनी चाहिए। साल में यह व्रत सबसे बड़ा व्रत होता है। उसमें भी अगर गुरु पुष्य योग हो, गुरु पुष्य योग काफी सालों के बाद में पड़ा है। गुरुवार के दिन अहोई माता का दिन, पुष्य नक्षत्र, समझ लीजिए कि बहुत ही बड़ा दिन है, ये बहुत बड़ा योग है। इस दिन माता दुर्गा के सामने नारियल और पान भी चढ़ाना चाहिए। नारियल का प्रसाद रूप में प्रयोग कर सकते हैं। इस दिन माता के सामने दीपक जलाएं और माता से अपनी प्रार्थना बोलें, अपनी मनोकामना बोलें माता के सामने। इससे माता प्रसन्न होकर के आपकी मनोकामना जरूर पूरी होगी।
जब आप पूजा कर लें तो आपको थोड़े सा मीठा जो आपने माता के सामने रखा है, साथ ही पूड़ी या रोटी, और उसके ऊपर आपको पेंठा रखना है। थोड़ा सा पेंठा आपको मंदिर में दान करके भी आना चाहिए और एक रोटी पर गुड़ पेंठा रख करके गौ माता को अपनी मनोकामना बोल करके खिलानी चाहिए। साथ ही फिर गौ माता की परिक्रमा भी करनी चाहिए। अहोई अष्टमी वाले दिन यह बहुत ही अच्छा उपाय है। अगर आप करेंगे तो जल्दी ही आपकी मनोकामना पूरी होगी, पुत्र धन की प्राप्ति होगी।